जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आप देखना शुरू कर चुके हैं free education YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हाल ही के कुछ दिनों के करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और दोस्तों हमेशा की तरह सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? दोस्तों वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 में अपना देश भारत 107वें स्थान पर रहा है। टोटल 121 देशों में भारत 107वें स्थान पर रहा है। और हम बात करें इस इंडेक्स में सबसे अंतिम पायदान पर, यानी कि 121वें स्थान पर कौन सा देश रहा है, तो सबसे अंतिम पायदान पर यमन देश रहा है। ओके, नंबर सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में आकाश फॉर लाइफ अंतरिक्ष सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? दोस्तों आकाश फॉर लाइफ अंतरिक्ष सम्मेलन जो है ये देहरादून में आयोजित किया जाएगा। और ये कब आयोजित किया जाएगा? तो ये नवंबर में आयोजित किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने हाल ही में भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लॉन्च किया है? तो दोस्तों अभी फोनपे ने भारत में अपना पहला ग्रीन डेटा सेंटर लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन कहां पर किया गया है? देखो दोस्तों मैं आपको बार बार बोलता हूं कि जिस भी प्रश्न में पहले या फिर प्रथम जैसे शब्द जुड़ जाते हैं वो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये भारत का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम है और इसका उद्घाटन किया गया है मुंबई में। और इसका उद्घाटन किसने किया है? तो महाराष्ट्र राज्य के महिला एवं बाल विकास मंत्री, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है मंगल प्रभात लोढ़ा, ठीक है। और इसके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। और यदि हम बात बात करें कि जो भारत का पहला माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम है इसका उद्देश्य क्या है, तो जो प्रवासी गर्भवती महिलाएं होती हैं और स्तनपान कराने वाली महिलाएं होती हैं और जो बच्चे होते हैं इनके बारे में जानकारी प्रदान करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा फीफा महिला वर्ल्ड कप 2023 के शुभंकर तजुनी का अनावरण किया गया है? दोस्तों याद रखना कि जो फीफा महिला वर्ल्ड कप 2023 है इसका शुभंकर क्या चुना गया है? तजुनी, ठीक है। आप लोग यहाँ पर फोटो में देख पा रहे होंगे। और इसका अनावरण जो है ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों देशों के द्वारा किया गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में अयोध्या में कितने लाख दीप प्रज्वलित कर Guinness book of world record बनाया गया है? दोस्तों अभी हाल ही में दिवाली के अवसर पर अयोध्या में पंद्रह दशमलव छः सात लाख जो दीपक हैं इनको प्रज्वलित किया गया और ये जो रिकॉर्ड है ये गिनीज ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्टूबर 2022 में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? दोस्तों टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में और सबसे अधिक रन बनाने वाले पहले इंडियन बन गए हैं विराट कोहली। और विराट कोहली ने किसका रिकॉर्ड ब्रेक किया है? तो इन्होंने रोहित शर्मा का रिकॉर्ड ब्रेक किया है, ठीक है। हम बात करें कि रोहित शर्मा के नाम पर यह जो रिकॉर्ड है ये कितने रन का था?
तो सैंतीस सौ इकतालीस रन का था, ठीक है। और विराट कोहली ने रिकॉर्ड ब्रेक करके कितने रन बना लिए हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में? तो सैंतीस सौ चौरानवे रन बना लिए हैं, ठीक है। और ये विराट कोहली पहले स्थान पर आ गए हैं और रोहित शर्मा दूसरे स्थान पर आ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ 13 सेकंड में पूरी करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? दोस्तों महिलाओं की जो 100 मीटर बाधा दौड़ है इसको 13 सेकंड में पूरी करने वाली और पहली भारतीय महिला जो हैं ये ज्योति एराजी बन गई हैं। कौन बन गई हैं? Jyoti Yarraji. D option correct हो जाएगा। नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में उर्वरकों पर एक ई पत्रिका इंडियन एज का शुभारंभ किसने किया है? दोस्तों इंडियन एज जो है ये उर्वरकों पर एक ई पत्रिका है, ई मैगजीन है और इसका शुभारंभ जो है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने चिराग योजना प्रारंभ करी है? दोस्तों चिराग योजना में जो चिराग टर्म है इसका फुल फॉर्म हो, अ, क्या होगा? तो chief minister equal education relief assistant and grant इसका फुल फॉर्म होगा। और ये जो चिराग योजना है ये हरियाणा के द्वारा शुरू करी गई है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? तो कम आय वाले परिवारों के बच्चों को निजी स्कूली शिक्षा फ्री में प्रदान करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में जारी यूनाइटेड नेशन की एक रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा गरीबों की संख्या किस देश में है? दोस्तों यूनाइटेड नेशन ने अभी एक रिपोर्ट जारी करी है और इस रिपोर्ट के अनुसार गरीबों की जो सबसे ज़्यादा संख्या है ये अपने देश भारत में देखने के लिए मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी में बने चक्रवाती तूफान यानी कि साइक्लोन का नाम सितरंग किस देश ने रखा है? दोस्तों बंगाल की खाड़ी में अभी एक साइक्लोन बना और इसका नाम सितरंग जो है ये थाईलैंड देश ने रखा है, ठीक है। नाम तो रखा है थाईलैंड देश ने। यदि हम बात करें कि सितरंज, अ, सितरंग जो साइक्लोन है, ठीक है, इसने किस देश को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया? तो बांग्लादेश को सबसे ज़्यादा प्रभावित किया और बांग्लादेश में 24 लोगों की मौत हो गई है इस साइक्लोन से। और भारत के संदर्भ में यदि हम देखें तो भारत के कुछ पूर्वी राज्य हैं, ठीक है, जो कि इस साइक्लोन से प्रभावित रहे हैं। तो पूर्वी राज्यों में सबसे पहले हम बात करें कि सबसे ज़्यादा प्रभावित राज्य कौन सा रहा है, तो पश्चिम बंगाल, ठीक है। पश्चिम बंगाल जो है ये सबसे ज़्यादा प्रभावित रहा है इस साइक्लोन से और उड़ीसा भी इससे प्रभावित रहा है, ठीक है। तो ये दो पूर्वी राज्य हैं, इनको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने अक्टूबर 2022 में पुरानी पेंशन योजना की बहाली को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जो पुरानी पेंशन योजना है ये कब बंद कर दी गई थी, तो ये बंद हुई थी 1 अप्रैल 2004 को, ठीक है। 1 अप्रैल 2004 को इसको बंद कर दिया गया था और इसकी जगह पर एनपीएस को लागू कर दिया गया था। एनपीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो नेशनल पेंशन स्कीम इसका फुल फॉर्म होता है और इसी को लागू किया गया था, ठीक है। और अभी अक्टूबर 2022 में पंजाब ने पुरानी पेंशन स्कीम को क्या कर दिया है, बहाल कर दिया है। ओके, हम बात करें कि सबसे पहले जो पुरानी पेंशन बहाली है ये किस राज्य ने करी थी, तो सबसे पहले पुरानी पेंशन बहाली जो है ये छत्तीसगढ़ ने करी थी, ठीक है। उसके बाद झारखंड ने करी, ठीक है। उसके बाद राजस्थान ने करी और पंजाब जो है ये पुरानी पेंशन को बहाली करने वाला चौथा राज्य बन गया है। ओके, नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ के द्वारा विकसित मिसाइल अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया गया, ये किस क्लास की मिसाइल है? दोस्तों जो अग्नि प्राइम मिसाइल है ये अग्नि क्लास की एक मिसाइल है। ओके, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? दोस्तों पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम की जो मेज़बानी है ये मध्य प्रदेश को दी गई है, ठीक है। और हम बात करें कि इसका आयोजन कब से कब तक किया जाएगा, तो इसका आयोजन किया जाएगा इकतीस जनवरी से, इकतीस जनवरी से ग्यारह फरवरी 2023 तक इसका आयोजन किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडेलगिव हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2022 में कौन पहले स्थान पर हैं? तो दोस्तों परोपकार सूची 2022 में पहले स्थान पर कौन है? शिव नादर हैं, ठीक है। हम बात कर लेते हैं सभी इंपॉर्टेंट फैक्टों की। तो जो एडेलगिव हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2022 जारी हुई है, इसके अनुसार एचसीएल के संस्थापक शिव नादर ग्यारह सौ इकसठ करोड़ रुपए के वार्षिक दान के साथ में देश के सबसे दानी व्यक्ति बन गए हैं, ठीक है। 2021 में देश के सबसे दानी व्यक्ति जो हैं ये अजीज प्रेमजी थे और 2022 में अजीज प्रेमजी कौन से स्थान पर पहुंच गए हैं? दूसरे स्थान पर, ठीक है। और शिव नादर जो हैं ये पहले स्थान पर हैं और रिलायंस के जो मुकेश अंबानी हैं ये तीसरे स्थान पर हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है कि हाल ही में ब्रिटेन में बने पहले भारतवंशी प्रधानमंत्री का नाम बताइए। दोस्तों ब्रिटेन में पहले भारतवंशी प्रधानमंत्री, पहले भारतीय मूल के प्रधानमंत्री बन गए हैं और बहुत ही बड़ा इतिहास भी बन गया है। उनका नाम क्या है? ऋषि सुनक उनका नाम है, ठीक है। और हम बात करें कि ऋषि सुनक ने किसका स्थान लिया है, तो इन्होंने लिज ट्रस का स्थान लिया है। लिज ट्रस जो हैं ये ब्रिटेन की महिला प्रधानमंत्री थीं और ये 43 दिन तक ही ब्रिटेन की प्रधानमंत्री रह पाईं और इनके इस्तीफे के बाद में जो ऋषि सुनक हैं ये भारत के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। ओके, हम बात करें दोस्तों ये भारतीय मूल के पहले प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, ब्रिटेन में। तो ये क्वेश्चन जो है ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। इसी प्रकार से दोस्तों दुनिया के आठ ऐसे देश हैं जिनकी कमान भारतवंशियों के पास में है, ठीक है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर बनेगा, ब्रिटेन में पीएम कौन है? ऋषि सुनक, ये सभी भारतीय मूल के हैं, ठीक है। पुर्तगाल के में जो पीएम है एंटोनियो कोस्टा, ये भी भारतीय मूल के हैं। मॉरिशस में जो पीएम है प्रविंद जगन्नाथ, ये भी भारतीय मूल के हैं। सेशल्स में जो प्रेसिडेंट हैं वाबेल राम राम कलावन, ये भी भारतीय मूल के हैं। सूरीनाम में जो प्रेसिडेंट हैं चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये भी भारतीय मूल के हैं। और गोयाना में जो प्रेसिडेंट हैं इरफान अली, ये भी भारतीय मूल के। अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं महिला, इनका नाम है कमला हैरिस, ये भी भारतीय मूल की हैं, ठीक है। और सिंगापुर में जो प्रेसिडेंट हैं हलीमा याकूब, ये भी भारतीय मूल के हैं। तो इन आठ फैक्टों में मुझे एक नंबर दिख रहा है, तो इसका आप स्क्रीनशॉट ज़रूर ले लें, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेके इन सभी फैक्टों को आप ज़रूर याद कर लें। और दोस्तों यदि आप चाहते हैं पूरे साल का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ना तो आप हमारी e-book को ज़रूर बाय कर लें। यदि आप पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं, और ये जो करंट अफेयर्स की e-book है, इन e-book में क्या किया है हमने, तो सारे वो टॉपिक हमने ऐड किए हैं जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। अच्छा, इन टॉपिक के अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी इस e-book के अंदर ऐड किया गया है। यदि आप पिछले एक साल का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारी पहली वाली e-book को बाय कर लें। पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारी दूसरी वाली e-book को आप बाय कर लें। और दोनों e-book का लिंक कहां पर मिल जाएगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बिल्कुल जिस प्रकार से हम डिटेल में आपको करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं इसी प्रकार से पूरा करंट अफेयर्स आपको डिटेल में मिल जाएगा हमारी e-book के अंदर। चलिए नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और अमेरिका की सेनाओं के बीच टाइगर ट्रम्प अभ्यास 2022 कहां आयोजित किया गया है? दोस्तों याद रखना, जो टाइगर ट्रम्प अभ्यास है ये भारत और अमेरिका की सेनाओं के बीच में आयोजित किया जाता है, ठीक है। और यदि हम बात करें कि इसका कौन सा संस्करण था 2022 में, तो इसका दूसरा संस्करण था। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है, तो विशाखापत्तनम में इसका आयोजन किया गया है। कोई भी सैन्य अभ्यास हो, केवल तीन चीज़ें पूछी जाती हैं कि वो सैन्य अभ्यास जो है किन किन देशों के बीच में आयोजित किया गया, ठीक है। दूसरा पूछा जाता है कि उसका संस्करण कौन था, ठीक है। और तीसरा पूछा जाता है उसका आयोजन स्थल, तो इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है, विशाखापत्तनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व चेस चैंपियन मैग्नस कार्लसन को हराने वाले दुनिया के सबसे युवा खिलाड़ी कौन बन गए हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D, D Gukesh बन गए हैं। सभी इंपॉर्टेंट फैक्टों की बात करें तो विश्व चेस चैंपियन हैं, इनका नाम क्या है, इनका नाम है मैग्नस कार्लसन। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो ये नॉर्वे के रहने वाले हैं। और इनको हराने वाले दुनिया के सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं डी गुकेश। और डी गुकेश जो हैं ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो ये तमिलनाडु के रहने वाले हैं, भारतीय ग्रैंड मास्टर हैं, ठीक है। और डी गुकेश ने मैग्नस कार्लसन को 17 अक्टूबर 2022 को M chess rapid online tournament में हराया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश वन्यजीव बोर्ड ने मध्य प्रदेश में किस नए बाघ अभ्यारण्य को मंजूरी दी है? तो दोस्तों एमपी के अंदर एक नया टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा, इसका नाम क्या है, तो दुर्गावती टाइगर रिजर्व, और इसको मध्य प्रदेश वन्यजीव बोर्ड ने मंजूरी दे दी है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री पर विदेशी तोहफों को बेचने के आरोप के कारण चुनाव आयोग ने पाँच साल का बैन लगा दिया है। तो दोस्तों पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं, फोटो में देख के नाम बताइए, इनका नाम क्या है? इमरान खान, ठीक है। तो इमरान खान पर विदेशी तोहफों को बेचने के आरोप के कारण चुनाव आयोग ने पाँच साल का बैन लगा दिया है और इन, इनकी जो संसद की सदस्यता थी वो भी रद्द कर दी है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है? अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस जो है ये तेईस अक्टूबर को मनाया जाता है। अच्छा, यहाँ पर हिम तेंदुआ की बात हुई है तो यहाँ से एक फैक्ट याद रखना है कि जो हिम तेंदुआ है ये लद्दाख, ठीक है, हिम तेंदुआ जो है ये लद्दाख और हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु है, ठीक है, दो राज्यों का ये राजकीय पशु है, इसको भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व पोलियो दिवस जो है ये हर साल मनाया जाता है, कब? 24 अक्टूबर को, ठीक है। और ये दिवस क्यों मनाया जाता है? तो पोलियो के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। अच्छा, ये दिवस जो है ये पोलियो टीके की खोज करने वाले वैज्ञानिक जोनास साल्क के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर मनाया जाता है। और 2022 में वर्ल्ड पोलियो डे की थीम क्या थी? अ, माताओं और बच्चों के लिए एक स्वस्थ भविष्य जो है ये 2022 में इसकी थीम रही है। नेक्स्ट वन की हम बात करें कि डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का हाल ही में निधन हो गया है, इनको किस खोज के लिए जाना जाता था? दोस्तों इनको जो है ओ आर एस का प्रयोग के लिए जाना जाता था। ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओ आर एस इसका फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, ठीक है। और इसकी खोज करने वाले चिकित्सक डॉक्टर दिलीप महालनोबिस का हाल ही में निधन हो गया है और सत्तासी वर्ष की आयु में इनका निधन हुआ है। और किस कारण से इनका निधन हुआ है? तो कोविड, कोविड नाइन्टीन के कारण इनका निधन हो गया है। हम बात करें कि डॉक्टर दिलीप महालनोबिस जो हैं ये किस राज्य से संबंधित थे? तो ये पश्चिम बंगाल से संबंधित थे, ठीक है। ये सारी बातें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्राई की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार लैंडलाइन फोन कनेक्शन में किस कंपनी ने बीएसएनएल को पछाड़ दिया है और देश की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है? तो दोस्तों लैंडलाइन फ़ोन कनेक्शन के मामलों की यदि हम बात करें तो लैंडलाइन फ़ोन कनेक्शन में जो रिलायंस जियो है इसने बीएसएनएल को पछाड़ दिया है, ठीक है। और रिलायंस जियो जो है ये देश की सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। दोस्तों यहाँ पर हमने 25 क्वेश्चन को डिस्कस किया, सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में समझाने का प्रयास किया। इसी प्रकार से यदि आप पूरे साल का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारी पहली वाली ई बुक को बाय कर लें। पिछले दो सालों का करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो हमारी दूसरी वाली ई बुक को बाय कर लें। दोनों ई बुक का लिंक कहाँ पर मिलेगा? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब दोस्तों आप लोगों के लिए एक चैलेंजिंग टास्क है, यदि आप इस क्वेश्चन का आंसर कम से कम दस फैक्टों में देते हैं तो जो टॉप थ्री हमारे विजेता रहेंगे उनको हमारी ई बुक जो है बिल्कुल फ्री में दी जाएगी, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, भारत की नई राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू किस आदिवासी समुदाय की हैं? आपके लिए ये चैलेंजिंग क्वेश्चन है।
द्रौपदी मुर्मू के बारे में टॉप टेन इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको लिखना है, ठीक है। यदि आप टॉप टेन इंपॉर्टेंट फैक्ट लिखते हैं इनके बारे में तो जो टॉप थ्री विजेता रहेंगे उनके लिए पूरे साल का करंट अफेयर्स जो है ये पीडीएफ फॉर्मेट में बिल्कुल फ्री में उपलब्ध कराया जाएगा हमारी टीम के द्वारा। तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अभी के अभी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी हमारे कंटेंट का फ़ायदा उठा सकें। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो टाइम टू टाइम और सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए, टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स देखने के लिए, Monthly Current Affairs देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें। प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको आई बटन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में, या फिर अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। तो थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।